मेरे दोस्तों, अजीजों, जीसस लिंक के सुनने वालों, अल्फ्रेड गिल आल्बनी न्यूयॉर्क से आज की सच्ची और अच्छी बातों के साथ आपके सामने हाजिर है और सलाम अर्ज करता है। आज का शो मेरा है <clears throat> सात सौ छियासठ सेवन सिक्सटी सिक्स और शो का टॉपिक है काफर की तारीफ। शो का टॉपिक है काफर की तारीफ। और आज का जो खूबसूरत बाइबल मुकद्दस से खुदा के कलाम से हवाला है वो यूहन्ना अरफ का मुकाशफा और उसका दो बाब और उसकी पांच और छह आयत पढ़ूंगा, दो आयात पढ़ूंगा। और यूं लिखा है, बस ख्याल कर तू कहां से गिरा है, बस ख्याल कर कि तू कहां से गिरा है और तौबा करके पहले की तरह काम कर, तौबा करके पहले की तरह काम कर। और अगर तू तौबा ना करेगा, अगर तू तौबा ना करेगा तो मैं तेरे पास आकर तेरे चिरागदान को उसकी जगह से हटा दूंगा। अलबत्ता तुझ में ये बात तो है, अलबत्ता तुझ में ये बात तो है कि तू नेकियों के कामों से नफरत रखता है, नेकियों के कामों से नफरत रखता है जिनसे मैं भी नफरत रखता हूं। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद अपनी बड़ी बरकत बख्शे। सारी टोपी उतारना भूल गया हूं क्योंकि बाइबल मुकद्दस पढ़ते वक्त ये अदब आदाब में शामिल है कि जब भी खुदा का पाक कलाम पढ़ा जाए सर में पगड़ी या टोपी या कोई भी चीज उतारनी चाहिए। और कई बार मैं भूल जाता हूँ, ज्यादातर तो मैं अगर टोपी पहनता हूँ तो मैं जरूर उतारता हूँ। और आज का टॉपिक जो है <clears throat> वो काफर की तारीफ है। तो पहले ये चंद बातें जो मेरी बहन राहत अफजा ने लिखी है काफर के हवाले से या काफरों के हवाले से, सारी उनकी तारीफें ही लिखी हैं कि काफर कौन होते हैं, काफरों के किरदार क्या है, काफर कैसे कैसे काम करते हैं। हमारे माशरे में तो हम एक दूसरे को काफर कहते ही रहते हैं, लेकिन खुद कुफर बकते हैं। हम दूसरों के आंखों में तो दूसरों के किरदार तो देखते रहते हैं, लेकिन हम अपने किरदार को नहीं देखते कि हम खुद सबसे बड़े काफर हैं, सबसे बड़े काफरों की तारीफ करने वालों में शामिल है।
और मेरी बहन राहत अफजा ने लिखा है, जिसमें इंसानियत नहीं वो काफिर है, बहुत बड़ा काफिर है। अगर उसमें इंसानियत ही नहीं, इंसानियत की कोई बात ही नहीं, अगर इंसानियत नहीं तो इसका मतलब है कि आपने कोई भी इंसानों वाली बात नहीं, आप इंसानों से, खुदा की मखलूक से मोहब्बत नहीं करते। जो कत्ल करते हैं वो काफिर है, और सबसे बड़े काफिर है कि जो खुदा की मखलूक को कत्ल करते हैं, और उससे बड़ा काफिर कौन हो सकता है? जो अगवा कर ले, जो अगवा करे वो भी काफिर है, वो भी काफिर है। और ये सारी सिफतें जितने भी मेरी बहन राहत अफजा ने इटली से लिखी है, सारी सिफतें माशाल्लाह हमारे मुआशरे में पाई जाती हैं, हमारे मुल्क में पाई जाती हैं। और इसीलिए एक पाकिस्तानी होते हुए मेरी बहन ने ये सारी सिफतें लिख दी हैं काफरों की कि ये जो जो सिफतें हमारे मुल्क में हैं और पूरे ज़ोर शोर से चल रही है, उन्होंने बहुत अच्छा लिखा है। जो अगवा करे वो काफिर है, जो बेबस के बेयारो मददगार के साथ ज़िना उल जबर करे वो काफिर है। और ये तो बहुत ही अरूज पर जा रहा है कि बेयारो मददगारों के छोटी छोटी बच्चियों को हम अगवा करते हैं, फिर ज़िना करते हैं, जबर ज़िना करते हैं, जिनसी तशद्दुद करते हैं। ये भी हमारे मुल्क में अरूज पर है और कोई इस गुनाह को रोक नहीं सकता, क्योंकि इनके पीछे भी बड़े बड़े काफरों के हाथ होते हैं और इन काफरों की मदद से ही ये सारे काम किए जाते हैं। और जो <clears throat> जो कमसन के साथ जो कमसन के साथ ज्यादती करे उससे तो बड़ा काफिर है ही नहीं कि एक छोटे बच्चों के कम सन के साथ, लड़की या लड़के साथ जिनसी तशद्दुद करे, उससे भी कोई बड़ा काफिर है। काफरों की ये सारी तारीफें मेरी बहन ने बहुत खूबसूरत लिखी है। जो कमसन के साथ ज्यादती करे वो काफिर है। और यह भी हमारे मुल्क में कमसन से ज्यादती करना, जबर जना करना, जिनसी तशद्दुद करना, उसको मार देना, उसको कत्ल करना, सबूत छुपाने की कोशिश करना, यह भी हमारे मुल्क में अरूज पर है। जो जहर किसी जो ज़बरदस्ती जो ज़बरदस्ती किसी का मज़हब तब्दील कराए वो भी काफर है। तो ये सारे काफर कहाँ से आ गए हमारे मुल्क में? ये किधर से आ गए हैं? ये सारी सिफतें काफरों में कहाँ से आ गई है? ये दौलत ने, ये झूठे लोगों ने जो मुनाफकत करते हैं। मैं अगर समझूंगा कि अगर ये मैं अपने सियासतदानों पर, मजहबी लोगों पर, जिन्होंने ये सारे तारीफें काफरों की शुरू की, आज वो हर गरीब आदमी को इन काफरों के हाथों में यरगमाल है। जो ज़बरदस्ती किसी का मज़हब तब्दील कराए वो काफर है। जो गैर मज़हब अफराद अफराद के जानो माल इज्जत व आबरू को पामाल करे वो भी काफर है। सारी सिफतें ही, सारी तारीफें ही हमारे मुल्क में पाई जाती हैं। जो मुनाफकत, गैबियत, हसद, बदगोई करे वो भी काफर है। और ये सारी तारीफें हम लोगों में खूब कूट कूट कर भरी हुई हैं और आगे आने वाली नस्लों में भी ये सारी काफरों वाली बातें मुंतकिल होती जा रही है। हम मैं ये बात कहूँगा कि जो बड़े लोगों के बड़े काम, जाहिर है उनके, उन्होंने ये काफरों वाले काम शुरू किए, अब उनके बच्चे टीवी पर आकर खूब काफरों की तारीफ करते, झूठ। ठीक है, छोटे लेवल पर हम टीवी पर या इधर मीडिया पर तो नहीं आ सकते, लेकिन जो छोटे लेवल पर जिन वो भी इन सारे काफरों के कामों में शामिल हो चुके हैं। जो मुनाफकत, गैबियत, हसद, बदगोई करे वो काफर है। जो समाजी कायदों कायदों और कवानीन का एहतराम ना करे वो भी काफर है। हम किसी कवानीन को, किसी आइन को, किसी बात को मानते नहीं। जो मर्जी गरीब भी कम नहीं कर रहा वो भी जबर जना कर देता है, जिसको मर्जी पकड़ के वो कत्ल कर देता है। गोलियां तो ऐसे घर घर में चलाई जा रही है, असले की कोई कमी नहीं, कोई कोई किसी चीज की कमी नहीं, क्योंकि काफरों ने इतना गुनाह फैला दिया है कि काफर ही काफर नजर आ रहे हैं। धोखेबाज, ये भी बहुत बड़ी किस्म है काफरों की। धोखेबाज, एहसान फरामोश, खुदगर्ज, दरोगो और खा और खाइन काफर है। सारे काफर है और काफरों वाले काम खूब दिल भर के करते हैं। जो हब्स जा में रखे वो भी काफिर है। और ये भी आम सी बात है कि जो जोरावर लोग हैं, जो बड़े बड़े चौधरी, पठान, खान, सरदार, गरीब लोगों को, भट्टे वाले लोग तो खास तौर पर मजदूरों को हसबे जा में रखते हैं, कर्जा दे देते हैं, उसके बाद अपनी मर्जी से इज्जतें भी लूटते हैं और उनसे मजदूरियां भी मुफ्त में कराते हैं। तो ये हसबे जा में रखने वाली बात है। या किसी को अपने कब्जे में रख के, जो सरदार लोग हैं बड़े बड़े, उन्होंने घर में अपनी जेलें बनाई हुई है और वहां पर इन लोगों को हसबे जा में रखते हैं। जो हकूक अदा ना करे वो काफिर है, और जो इनका इन काफरों को ना समझे वो भी काफिर है। बिल्कुल हमने इन काफरों को समझते हुए भी ये चोर है, ये काफिर है, ये झूठे हैं, ये मुनाफिकत हैं, क्योंकि हम खुद उनको समझते हुए फिर भी हम उनके पीछे जाते हैं, फिर भी हम उनके गलों में हाथ डालते हैं, फिर भी हम उनके उनके लिए कत्ल होते हैं, उनके लिए ज़बह हो जाते हैं, जो बात में पूछते भी नहीं है। तो ये है हमारे मुल्क के काफरों की तारीफ। एक बात मैं कहूँगा अपनी कौम के हवाले से, हम ठीक है देखा देखी बहुत कुछ असर हमारी कौम पर भी, लेकिन हम मसीही यस्सु को मानने वाले हैं। कुछ ना कुछ तो अभी हम अच्छा है, अभी इतने काफरों वाली, लेकिन बहुत हद तक हम, मैं अगर ये कहूं कि 75% दूसरे लोगों में ये सारी सिफत का और 25% तक हमारे लोगों में भी ये मुंतकिल हो रही है, हमारी नौजवान नस्ल में, क्योंकि झूठ, हसद, फरेब, मुनाफकत, ज़बरदस्ती, बहुत सारी बातें हम गरीब लोगों के साथ कर देते हैं। इसलिए हमें इस 25% को भी क्योंकि ख़त्म करना है, क्योंकि अभी जो पाक कलाम में मुकाशफ़ा में से पढ़ा कि अगर आप इन बातों से बाज नहीं आए तो मैं आपके पास आकर आपका चिरागदान जो है वो उसको गुल कर दूंगा, क्योंकि खुदावंद चाहता है कि हमने इन काफरों से बचे, हमने इन गंदे और गलीज लोगों से बचे, क्योंकि हमारी तालीम मोहब्बत की है, सच्चाई की है, हलीमी की है, खूबसूरती की है। अगर हमने इन चीज़ों से बचेंगे तो ज़रूर हम काफरों की तालीम से भी बच जाएंगे। हमने इस तालीम से दूर रहना है और अपनी आने वाली नस्लों को भी खुदा के लिए इन काफरों से बचाएं और उनको यस्सु मसीह के हवाले से खूबसूरत तालीम देनी चाहिए। इसके पास दो कमेंट्स दिए हैं इस मेरी बहन की तहरीर पर, काफरों की तारीफ पर। जे जे जॉर्ज जॉर्ज ने कमेंट्स दिए हैं। काफर की इतनी लंबी फरिश्त को पढ़कर और समझकर हर शख्स अपने गिरेबां में झांके और अमल पैरा हो। हमें अपने गिरेबान में झांकना चाहिए, क्या मैं इन काफरों में तो नहीं शामिल? ये जो खुदा की कौमों को, जो खुदा के मानने वालों को कफ, काफर की तारीफ है, कुफर बकने वाले, और ये जो काफर की तारीफ करते हैं कि जो दूसरे मजहब वाले हैं, जो इनकी बातों को नहीं मानते, उनको ये काफर कहते हैं, क्योंकि इनकी इनके नज़र में तो बहुत सारी बहुत सारी कुफर की तारीफें हैं जो खुद खुद ही खुद साख्ता ही इन लोगों ने बना रखी हैं। और जो बात कही है जे जे जार जाज साहिब ने, काफिर कितनी लंबी फरिश्त को पढ़कर और समझकर हर शख्स को अपने गिरेबां में झांकना और अमल पैरा होना चाहिए कि हम अपने गिरेबां में जाके, घरों में जाके, अपने बच्चों के अंदर देखें कि कभी ये काफरों वाली तालीम तो नहीं इनके अंदर पहुंच चुकी, कहीं ये झूठी तालीम तो पर तो नहीं चल रहे। इसलिए हमें बहुत ज़रूरी है कि ऐसी जगह पर हम रह रहे हैं जहां हमें बहुत सारी मुश्किलातें हैं, बहुत सारी मुश्किलातें हैं, काफरों की तालीम हमारे इर्द गिर्द घूम रही है। इसलिए हमें अपने बच्चों को, हमारी आने वाली नस्लों को हमें अपने पाक कलाम की तालीम पर अमल करना चाहिए और उस पर अमल करेंगे तो हम ज़रूर सच्ची और अच्छी बातें खुदावंद की बातों पर अमल करेंगे। जान मंटो साहब ने पहले एक शेर लिखा है, मेरा इस शहर अदावत में बसेरा है। मेरा ख्याल है हबीब जालिब का है कि हबीब जालिब ऐसा कलाम है उनका। मेरा शहर अदावत में बसेरा है, जहां लोग सजदों में लोगों का बुरा सोच। और इससे बड़ी भी कोई तारीफ है कि हम सजदे करते हैं, दुआएं करते हैं, लेकिन हमारी सोच क्या है? दूसरे लोगों, हम अंदर मस्जिद में, चर्च में या मंदिर में जहां भी बैठे हम बैठे तो खुदा के सामने तो हाथ भी उठाए हुए हैं, सजदे में भी गए हुए हैं, दुआ, लेकिन ज़हन कहाँ है? दूसरों की बुराई के लिए। मेरा शहर जो कि अदावत में बसेरा है, जहां लोग सजदों में भी लोगों का बुरा सोचते हैं। और ये भी बहुत बड़ी तारीफ और बहुत सच्ची और अच्छी तारीफ है। और बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ये कि हम दुआओं में तो सजदों में तो गिरे होते, लेकिन दिखावे में तो हम खुदा को सजदे कर रहे हैं, लेकिन हमारी सोचों में जो है वो काफरस्तान की बातें हैं, काफरों वाली बातें हैं, काफरों वाली सोचें हैं। इसलिए हमने इन काफरों से, काफरों की तालीम से बचना है। दूसरी जो तारीफ की है जान मंटो साहब ने, सांपों में और वाजों में थोड़ा सा फर्क है।
बहुत अच्छा लिखा है। सांपों और वाजों में हमारे वाजीन भी, अगर मैं 25 परसेंट भी कह दूं जैसे मैंने अपनी कौम के हवाले, तो ये बातें तो हैं। सांपों में और वाजों में थोड़ा सा फर्क है। कुछ काटने में, कुछ काटने काटते नहीं मगर जहर के बगैर है। जहर अगर सांप काटता तो ये कभी नहीं हो सकता कि जहर ना हो। अगर हम जहर नहीं, ठीक है, मीठा जहर भी कहते हैं, वो जहर से भी खतरनाक है, क्योंकि मीठा जहर आहिस्ता आहिस्ता आपके बदन में सीरत करता चला जाता है, जो आखिर में बहुत बड़ा ब्लास्ट बन के काफरों की तरह फटता है। इसलिए हमने जो मैंने अभी बात की थी कि हमने अपने आने वाली नस्लों को, अपनी कौम को बनाने के लिए इस ऐसी तालीमों से परहेज करना चाहिए। आरफ परवेज नकीब की पोस्ट है कराची से। मुल्क में सरकारी अस्पताल का मतलब है कि जान से हाथ देना। सरकारी अस्पताल क्यों बनाए गए? गरीबों के लिए फ्री जो मेडिसिन मिलती है और भी डॉक्टर फ्री मिलते हैं, और ये भी काफरों ने अपने कब्जों में के, ये भी माफिया की एक बहुत बड़ी किस्म है कि दवाइयाँ भी बेचारे गरीब जाते हैं, पर्ची मिल जाती, जाओ जी वो बाहर जो काफर बैठे हैं उनसे जाके दवाई ले लो, क्योंकि उनकी परसेंटेज उनमें शामिल होती है। हर डॉक्टर यही करता है, गरीब मरीज हैं और उनको बाहर से, क्योंकि जो अस्पताल में दवाइयाँ वो खुद बेच के खा जाते हैं या आती नहीं, वो बाहर से ही बेच जाती हैं। तो ये क्या है? इससे भी काफरों में काफर ही है सारे, अगर वो इंसानियत से मोहब्बत करें। क्योंकि जो मेरी बहन ने सबसे पहली तारीफ लिखी थी कि जिसमें इंसानियत नहीं वो काफर है, और इनमें इंसानियत नहीं, इनकी सोच सिर्फ दौलत तक है। उनको किसी गरीब के मरने से या जान देने से या बुराई करने से, बुराई भी बहुत होती है, बहुत बुराई होती है हमारे सरकारी अस्पतालों में। तो यह क्या है, भले डॉक्टर नर्सें सब कुछ हैं, ये भी काफरों से कम नहीं, क्योंकि ये उनको तो सिर्फ पैसों की जरूरत है। दूसरी बात है, और प्राइवेट अस्पताल का मतलब है कि जायदाद से हाथ धोना। पहला जो सरकारी <clears throat> अस्पतालों में, मुल्क में सरकारी अस्पताल का मतलब है कि जान से हाथ धोना। बहुत सारे रोज आप देखते हैं तस्वीरों में वीडियो बना के डालते हैं कि एक दिन को बाबा एक पड़ा हुआ था बेचारा कोरोना में मुफ्त, तो कोई उसको हाथ ही नहीं लगा रहा था। कितने जो बेचारी प्रेग्नेंट औरतें जो बच्चा जनने के लिए जाती, कोई पूछता नहीं, दोनों ही ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि उनको जान से जाने वाली बात होती है, उनको इस चीज़ की परवाह नहीं। कोई सिफारिश है छोटी मोटी डॉक्टर जानने वाला ही तो या नर्स जाने, तो फिर हमारी जान जो है थोड़ा सा जो बच सकती है। तो प्राइवेट हॉस्पिटलों में भी इसलिए, और प्राइवेट अस्पताल का मतलब है कि जायदाद का जायदाद, क्योंकि प्राइवेट हॉस्पिटल जितने लाख लगेंगे इतने लाख लगेंगे, अगर आप इतने पैसे ला सकते हो या फिफ्टी परसेंट दे दो, हम सर्जरी शुरू करते हैं, या जो भी बीबी गई है उसको जो बच्चा जन्म देने वाली है हम उसका आप पैसे का बंदोबस्त करो, और आप आधे पैसे कैसे देते हो, ज़मीन बेचते हैं, हाथा बेचते हैं, क्या जो कारोबार। तो फिर बिल्कुल आरफ ने बात तो सही लिखी कि प्राइवेट हॉस्पिटल को भी पैसे चाहिए, उनको इन, इन बातों से कोई परवाह नहीं। इसलिए आखिर में बड़ा अच्छा लिखा है कि इसलिए हाथ धोते रहिए ताकि दोनों जगह से बचे रहें। आप अगर मैं कहूं कि इन काफरों से बचने का हमारे पास, जब हमारा डॉक्टरों का डॉक्टर जिसने हमारे लिए जान की कुर्बानी, जिसमें हमारा हमारा ईमान है कि उसका पाक खून हमारे जिस्मों पर पड़ जाए। एक औरत जब कहती है कि उसको जो बारह साल से खून जारी था, तो वो कहती थी कि मैं एक बार ही उसके लिबास को भी छू लूंगी तो मैं और उस जब उसने लिबास छू लिया और यीशु को भी पता चल गया कि मुझसे कोई ताकत निकली है। जब इतना पुख्ता ईमान है, सूबेदार की मिसाल है, वो मिसाल है जो एक मरीज को छत से नीचे उन्होंने छत पर, तो कितनी मिसालें हम रोज पढ़ते हैं, रोज हमारे पादरी साहिबान ये सारी तमसीलें, तो फिर हम ईमान में क्यों कमजोर हैं? हम ईमान में अगर कमजोर ना हो तो हम इन काफरों से भी बच सकते हैं, इन बुरे लोगों से भी, इन हासदों से भी बच सकते, इन इज्जतें लूटने वालों से बच सकते हैं। कितने हमारी बेटियों की अभी जो फैसलाबाद में, लेकिन चूंकि हम इत्तेफाक ही नहीं, हम कहते चलो वो कौन सी मेरी बेटी, लेकिन अगर ये सोचा जाए कि अगर वो मेरी बेटी नहीं तो कल को मेरी बेटी पर या मेरे बेटे पर या मेरे खानदान पर यह भी हो सकता है साथ, क्योंकि हम सिर्फ जातियात की बातें करते हैं, जब तक हम कौमी लेवल पर नहीं चलेंगे ये काफरों की हुकूमत से हम ख़त्म नहीं होगा, हम गुलामी से नहीं निकल सकते। इसलिए हमने इन बातों का सोच, मैं अकेला बंदा तो बोलता रहता हूँ।
कितने लोगों पर जाती, कितने लोग इन बातों पर अमल करते, जो दिन रात चर्च लगते रहते तो अमल ही को नहीं। तो मैं क्या चीज है, एक तो आटे में नमक डालने वाली बात है। लेकिन चलो अगर एक दो बंदे दस बंदे भी सुनकर अगर कोई थोड़ा बहुत असर ले ले तो उनकी बड़ी मेहरबानी है, क्योंकि मैं किसी को जबरदस्ती तो नहीं कर सकता। बहरहाल मैंने एक काम शुरू किया और जिंदगी तक जब तक बोल सकता हूँ, सुन सकता हूँ, चल सकता हूँ, ये करता ही रहूंगा। बहुत अच्छा। बशीर मसीह गिल साहब ने बड़ा अच्छा लिखा एक शेर है, मेरे मरने पे लाख रोएंगे, मेरे मरने पे लाख रोएंगे, मेरे रोने पे कौन मरेगा। और ये जून एलिया वो ही ऐसे जो एक जिद्दत की बातें लिखता है, मेरे मरने पे लाख रोएंगे। जब मैं मर जाऊंगा, यार ਅੱਛਾ ਬੰਦਾ ਸੀ, ਚੰਗੇ ਸ਼ੋਅ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਚੰਗੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, लेकिन अगर मैं किसी को किसी के लिए, क्योंकि मेरे रोने से या मेरे बुराई करने से या काफरों की दुआ करने से मैं नहीं मरूंगा या आप में से कोई नहीं मरेगा। उस वक्त मरेंगे जब मेरा या आपका वक्त आ जाएगा, खुदा की तरफ से वक्त आ जाएगा कि आज इसको उसके फरिश्ते आ जाएंगे, वो ले जाएंगे। और फिर लेकिन हम किसी के रोने से कोई नहीं मर सकता। हम बहुत रोते, तू खुदा करे खत्म ही हो जाए, बददुआ दे देते हैं कि तेरी जान चली जाए, तेरा हादसा हो जाए, लेकिन ऐसे नहीं हो सकता। उसी वक्त होना जब खुदा की तरफ से आवाज आ जाएगी कि अब तेरा वक्त हो चुका है। यीशु मसीह के अच्छे सिपाही, दो पोस्टें, एक तो बाइबल मुकद्दस से हवाला है, उन्होंने लिखा मैंने तेरे लिए दुआ की है, बहुत अच्छी है, आप दुआ करते रहें। यीशु मसीह के अच्छे सिपाही जो लोग हैं तो जरूर हम काफरों से बचेंगे। मैंने तेरे लिए दुआ की है कि तेरा ईमान जाता ना रहे। बिल्कुल हमारा अगर ईमान जाता ना रहेगा हम काफरों की लिस्ट में शामिल नहीं हो सकते, हम बुरे लोगों की लिस्ट में शामिल नहीं, हम शैतान की लिस्ट में शामिल नहीं हो सकते, हम खुदा के बंदे बन सकते हैं। तौबा करेंगे, खुदा के सामने जाएंगे, फिर हमारे ऊपर कोई झूठी बात, कोई काफरों वाली बात, कोई ऐसी बात जो है वो असर नहीं कर सकती। बाइबल मुकद्दस से हवाला यीशु मसीह के अच्छे सिपाही से तो खुदावंद फरमाता है, जो मेरे नाम से कहलाते हैं, जो मेरे खुदावंद के नाम से कहलाते हैं, खाकसर बनकर दुआ करें, खाकसर बनकर खाक में बैठकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों। अगर हम उसके दीदार के तालिब ताल, तालिब होंगे फिर काफरों वाली बात हम में से कभी नहीं हो सकती। हम काफरों की ना सुनेंगे, भले लाउड स्पीकर बजते रहें, भले ढोल बजते रहें, लेकिन अगर हम सिर्फ खुदा को पुकारेंगे, उसको याद करेंगे, हमारे ऊपर कोई असर नहीं होगा। और अपनी बुरी राहों से फिरें, अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से, मैं आसमान पर से सुनकर उनके, उनके, उनका गुनाह माफ करूंगा। वो हमारे गुनाह आसमान से सुनकर माफ करेगा और इनके मुल्क को बहाल करूंगा। और खुदावंद से हम जो जितने भी काफिर हैं, किसी भी लेवल के काफिर, अगर वो इकट्ठे होकर खुदा के सामने, तो हमारे मुल्क को बहाल होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये सारी बुराइयां कूट कूट कर उस मुल्क में बड़ों से लेकर बुजुर्गों से लेकर उन आने वाले बच्चों में भी शामिल, क्योंकि जब बुराई मेरे खून में है, आप हम सबके खूनों में है, तो फिर वही खून तो बच्चों में मुंतकिल होता है, तो फिर वो सारी बुराइयां, क्योंकि पैदा होता ही बच्चा, अगर हमारा, हमारी तालीम अच्छी है, हमारे खून में खुदा का नाम है, खुदा का शामिल नाम है, यीशु मसीह का बदन और खून शामिल है, तो फिर जरूर बच्चे भी अच्छे पैदा होंगे और आप उनकी तरबियत भी अच्छी करेंगे। असलम परवेज भट्टी साहब फैसलाबाद से, वक्त बहुत मिलता है, वक्त बहुत मिलता है जिंदगी बदलने के लिए, लेकिन जिंदगी दोबारा नहीं मिलती वक्त को बदलने के लिए हंड्रेड परसेंट, क्योंकि जो वक्त गुजर गया वो वापस नहीं आया। जब आज मेरे पास और आपके पास वक्त है कि हम अपनी जिंदगियों को बदलने की कोशिश करें, तो हम क्यों नहीं इससे फायदा उठा रहे? क्योंकि जब वक्त निकल गया, भले कुछ भी करें, वक्त तो जो गुजर गया वो कभी नहीं आएगा। गया वक्त कभी हासिल नहीं होता, वापस नहीं आता। अरबाब अनवर खोखर का एक शेर है, याद रखता हूँ खुदा को भूलना दुश्वार है। बिल्कुल खुदा को हम भले अपने करतूतों से काफरों के साथ मिलकर या काफरों जैसी हम, लेकिन खुदा को कोई भूल, वो मरते वक्त भी खुदा का नाम लेगा, माफी मांगेगा सारी जिंदगी की, और उसको अगर खुदा ये वक्त दे देगा तो माफ भी खुदा करेगा। अपनी हर एक खत को अपनी हर एक खता को भूलना दुश्वार है। बिल्कुल खताओं को भूलना तो दुश्वार है, क्योंकि शैतान इतनी तरह छाया होता है हमारे ज़हनों पर कि उनको वो निकले। लेकिन अगर हम खुदा का नाम सच्चे और अच्छे तरीके से लेते रहेंगे तो फिर ज़रूर हमारे ज़हनों से ये सारी बातें। रोनी पाल की एक बहुत सच्ची और अच्छी पोस्ट है। ज़वाल पजीर मुआशरों में लोगों को सिर्फ सुनना सिखाया जाता है, बिल्कुल, और हम लोगों को सिर्फ सुनना सिखाया जाता है। हम जब जलसे होते हैं तो गरीब लोगों को हम सुन सकते हैं, हम उनको सवाल नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम इतने अक्लमंद हो गए तो फिर उनकी ये झूठ और काफरों वाली सियासत तो ख़त्म हो जाएगी। ज़वाल पजीर मुआशरे में लोगों को सिर्फ सुनना सिखाया जाता है, क्योंकि सोचने से फरमाबरदार नहीं रहते। अगर हम सोचने और पढ़ने लिखने के तो फिर हम उन झूठे और काफरे लोगों के फरमाबरदार नहीं रहेंगे। इस माशरे में जीना है तो सोचो, समझो और अपने आईनी हक के लिए खड़े हो जाओ, आवाज बुलंद करो, वरना ये जले हुए नाकाम कारतूस, बिल्कुल बहुत अच्छा लिखा है, वरना ये जले हुए नाकाम कारतूस एक बार फिर आपका सौदा कर देंगे। सरदार जी, ये जितने जले हुए कारतूस हैं हम नहीं इनको चला रहे, क्योंकि हमने इनका साथ देते हैं, हम इनके जलसों में जाते हैं, इनकी बातों को मानते हैं, इनकी इन पर जो मिठाइयाँ बांटते हैं, झूठे लोगों के लिए जेलों से छूटते हैं तो हम फूल निशावर करते हैं। तो जब हम खुद इन झूठे और काफर लोगों के पीछे जाएंगे तो अंजाम क्या होगा? हमारी कौम भी इसी तरह बिखरी हुई कौम रहेगी। हम इनकी सुनेंगे, इनको सुनाने की बात नहीं हम कर सकते, क्योंकि हम दबे हुए गुलाम लोग हैं। बहुत अच्छा है। उसके बाद दोश रजा रेस के इसी हवाले से, काफरों के हवाले से ही है। शौक से अकल के घोड़ों को धड़ाते धड़ाए धड़ाओ तो कि अकल के घोड़ों को धड़ाओ कि ये क्या हो रहा है, क्या कुछ हमारे मुल्क में हो रहा है, कि <clears throat> सोच से कुफर के पैरों को तो हटाओ, क्या सोचो। और ये जो कुफर काफरों की जी और तालीम है, इनके मुतल्लिक सोचो और इनको हटाने की कोशिश करो। दूसरा शेर है, ये खुद का यकीन क्यों नहीं करते? हम अपने आप का जो खुदा को मानते हैं, हम खुदा पर या अपने आप पर यकीन क्यों नहीं करते?
ये करते हैं एतमाद ज़माने भर का, और हम ज़माने भर का एतमाद करते हैं, काफरों का एतमाद करते हैं, झूठे लोगों का एतमाद करते हैं, मुनाफिक लोगों का इतलाम जो एतमाद करते हैं, झूठी तालीम का, झूठी तालीम देने वालों का हम उन पर एतमाद करते, लेकिन खुदा बाप और खुदा बेटे और खुदा रूह पाक पर हम एतमाद नहीं करते। बिल्कुल हमारा कोई भी ऐसे जो कि जो सच्ची और अच्छी बातें हम उनके पीछे नहीं जाते, हम खुदा के कलाम के पीछे नहीं जाते। इसीलिए झूठे लोगों के, जावेद नाजर साहब ने <clears throat> सऊदी अरेबिया से उन्होंने लिखा है, ਪੰਜਾਬੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਗਜ਼ਲ ਹੈ, ਅਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਚੰਨ ਤਾਰੇ ਨੇ, ਅਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਚੰਨ ਤਾਰੇ ਨੇ, ਧਰਤੀ ਤੇ ਤੇ ਇੱਟਾਂ ਰੋੜੇ ਸਾਰੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਧਰਤੀ ਤੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਟਾਂ ਤੇ ਰੋੜੇ ਹੀ ਵੱਜਣ ਡਏ ਨੇ, ਭਾਵੇਂ ਜਿਨ ਔਰ ਚੰਗੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਟ ਇੱਟਾਂ ਤੇ ਰੋੜੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਚੰਗੇ ਵਾਕਈ ਚੰਗੇ ਹੋ ਜਾਈਏ ਤੇ ਫਿਰ ਖੁਦਾ ਸਾਡਾ ਨਾਲ ਹੋਏਗਾ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਟਾਂ ਰੋੜੇ ਘੱਟ ਵੱਜਣਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫਰ ਇੱਟਾਂ ਰੋੜੇ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ। ਮੌਸਮ ਮੌਸਮ ਦੀ ਤਬਦੀਲੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੌਸਮ ਦੀ ਕਿ ਕੋਈ ਐਸੀ ਤਬਦੀਲੀ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਕਾਫਰਾਂ ਤੇ ਝੂਠੇ ਤੇ ਹਾਸਦ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾਨ ਛੁਡਾ ਲਈਏ। ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਪੀਲੇ, ਅੱਜ ਉਹ ਕੱਲ੍ਹ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣ ਸੁਣ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਸੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਉਹ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬੁਰਾਈ ਸੁਣਦੇ ਸਨ, ਅੱਜ ਵੀ ਉਹੀ ਸੁਣੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਖੁਦ ਗਰਜ਼ੀ ਗਰਜ਼ੀ ਹੁਣ ਜਦੋਂ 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 ਟੱਪ ਗਈ ਹੈ, ਖੁਦ ਗਰਜ਼ੀ ਇੰਨੀ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੱਧਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਾਫਰਾਂ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਆਪਣੇ ਸਿਆਰੇ ਨੇ, ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਪ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਨੇ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਪਿਆਰੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਸੋਚੀਏ ਤੇ ਵਾਕਈ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਖੁਦਗਰਜ਼ੀ ਆਖਰੀ ਚੰਦ ਚਾਰ ਸ਼ੇਰ ਨੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਆਖਰੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਲਿਖੀ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਪੱਥਰ ਮਾਰੇ ਨੇ। ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਭਲਾਈ ਕਰੋ, ਜਦੋਂ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੱਥਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤੇ ਕਲਾਸ਼ਨਕੋਫ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਗੋਲੀ ਦੀ ਗੋਲ, ਬੰਬ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਉਹ ਪੱਥਰ ਮਾਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਸੁਬਾਹ ਉੱਠ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਰਾਤੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸਾਂ ਮਹਿਫਿਲ ਕੀਤੀ, ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਵਾਇਆ, ਸਵੇਰੇ ਉੱਠੋ ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਕਰਨ ਤੇ ਪੱਕੇ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਆਖਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੋਸਟ ਹੈ ਜਾਵੇਦ ਨਾਜ਼ਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਊਦੀ ਅਰੇਬੀਆ ਤੋਂ, सारी खुद से मोहब्बत करें। अगर हम खुद से मोहब्बत करेंगे तो इन काफरों से, इनकी इनकी बुरी आदतों से, जो इंसानियत से प्यार नहीं करते, बचे रहेंगे। बहुत अच्छा लिखा उन्होंने, खुद से मोहब्बत करें, खुद को जी कर मुखातब किया करें, अपने आप को मुखातब किया करें, आईने के आगे जाके देखें। बहुत अच्छा, आईने के आगे जाके देखें कि आप कितने प्यारे हैं। इतना ख्याल रखें कि एक कप चाय बनाएं, ताज़ा हवा में बैठकर अपने बचपन को याद करें, यकीन करें सारे दुख भूल जाएंगे। बहुत सच्ची बात है। और बिल्कुल हम जब अपने माजी को याद, सच्चा और अच्छा माजी है, याद करते हैं तो बहुत खुशी भी होती। दोस्त अहबाब याद आते हैं, स्कूल का ज़माना, माँ बाप याद आते हैं, बचपन से जो प्यार किया देखा वो याद आ जाता है। और कोई आपसे मोहब्बत करे ना करे, कोई आपसे मोहब्बत करे ना करे, आपका रब तो आपसे मोहब्बत करता है, मोहब्बत से देखता है। आपका रब तो आपको बहुत मोहब्बत से देखता है। हाँ जी, तो खुद को खुद को भी कभी महसूस खुद को भी कभी महसूस कर लिया करें कि मैं कितना अच्छा हूँ, मेरा माजी भी कितना अच्छा था, मेरा हाल भी कितना अच्छा है। खुदा मेरे मुस्तकबिल को भी जब तक मैं जिंदों की ज़मीन पर जिंदा हूँ कितना अच्छा करेगा, क्योंकि खुदावंद हमसे मोहब्बत रखता है। रौनकें अपनी ज़ात से ही हुआ करती, बिल्कुल अपनी ज़ात से ही हुई करती है, अपने ख़ानदान वालों से जिनके साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं, रिश्तेदारों से, बच्चों के साथ ही रौनकें होती। तो खुदावंद आपको बरकत दे। आज जो मैंने बाइबल मुकद्दस से हवाला लिया था, यो यूहन्ना हरफ का मुकाशफा, उसका दो बाब और उसकी पाँच और छः आयत पढ़ी थी और लिखा, ख्याल करके तू कहाँ से गिरा था, कहाँ से गिरा था और हम काफरों के हाथ में आ गए। गिरे तो हम, खुदा ने हमें ज़मीन पर भेजा, उसने हमें दम फूका हम और हम काफरों के हाथों में चले गए हैं। ख्याल करके तू कहाँ से गिर गया और तौबा करके पहले की तरह काम कर, पहले की तरह तौबा करके अच्छे लोगों की तरह काम कर। और अगर तू तौबा ना करेगा, खुदावंद कह रहा है कि अगर तू तौबा ना करेगा तो मैं तेरे पास आकर तेरे चिरागदान को उसकी जगह से हटा दूंगा, उस रोशनी को, उस नूर को उस जगह से हटा दूंगा जो कि तू खुदावंद की तालीम को अगर नहीं सुनेगा, जो तू झूठे लोगों की तालीम सुनेगा, अलबत्ता अलबत्ता तुझ में ये बात तो है कि तू नेकियों के कामों से नफरत करता है। और नेकियों के कामों से कौन नफरत करते? झूठे और काफर, जो दूसरों को काफर कहते हैं, वो झूठे लोग नेकियों से नफरत करते हैं, नफरत रखता है, जिनसे मैं भी नफरत रखता हूँ। क्योंकि अगर आप अच्छे काम नहीं करते नेकी, तो खुदावंद हमसे नफरत करता है। लेकिन अगर हम अच्छे खुदा की तालीम के काम करेंगे, उसके हुक्मों मानेंगे, वो खुदावंद हमको पसंद करेगा, हमें मोहब्बत करता है। क्योंकि हमें खुदावंद की तालीम चाहिए, उसके बेटे की तालीम पर अमल करना है, काफरों की तालीम पर अमल नहीं करना। आमीन। तो आज का मेरा शो जो है वो इख्तिताम पज़ीर होता है। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत बख्शे, हर किस्म की बरकतों और फजलों से खुदावंद आपको नवाजे, <clears throat> कोरोना जैसे वायरस से बचा कर रखे और दुआ करे कि इस वायरस को कुल आलम से जो है खुदावंद ख़त्म करते यीशु मसीह के नाम से। आमीन। God bless Pakistan, God bless Jesus Link TV. आमीन।